नमस्कार दोस्तों, studywithhappiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी लोगों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, वैकेंसी निकली है यूपीपीसीएल के अंदर और पद है एआरओ। इस वीडियो में आपको इस पद से रिलेटेड और इस भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी दी जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि government job से रिलेटेड अपडेट्स आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहें। और दोस्तों, सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ की जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि यूपीपीसीएल के अंदर काफ़ी पदों पर वैकेंसी निकलेगी और उसमें से एआरओ भी एक पद था। मैंने शायद आप अगर हमारे पुराने रेगुलर व्यूअर होंगे तो मैंने आप लोगों को बताया था दोस्तों कि एआरओ के पद कम आएंगे और ऑफिस असिस्टेंट के पद ज़्यादा आएंगे। तो अभी जो दोस्तों ये भर्ती आई है यह है सिर्फ एआरओ के लिए। अभी ऑफिस असिस्टेंट यानी कि जो कार्यालय सहायक होता है, जिसे कि अब एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट कहा जाता है, उसके पद आना बाकी हैं। तो हम देखते हैं दोस्तों कितनी वैकेंसी है। वैकेंसी तो कम है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको अंत में ये जानकारी मिल पाएगी कि किन लोगों को ये आवेदन करना चाहिए और किन को ये छोड़ देना चाहिए। तो दोस्तों एआरओ के लिए देखा जाए तो अनरिजर्व के लिए तो मात्र तीन वैकेंसी हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए एक, ओबीसी के लिए छः और अनुसूचित जाति यानी कि एससी के लिए छः और एसटी के लिए शून्य। एसटी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। तो देखते हैं दोस्तों क्या-क्या इसमें वेतनमान है। वेतनमान इसका सिक्स है और यूपीपीसीएल के जो दोस्तों ग्रेड पे होते हैं वो थोड़े से अलग होते हैं। जैसे कि ऑफिस असिस्टेंट का छब्बीस सौ होता है, छब्बीस सौ ग्रेड पे किसी और नौकरी में नहीं मिलता है आपको, मगर यूपीपीसीएल में होता है। उसी प्रकार यहाँ पर जो लेवल सिक्स है वहाँ की जो बेसिक है वो है छत्तीस हज़ार आठ सौ, यानी कि इसमें अगर आप सैलरी की बात करें तो लगभग आपको पैंतालीस हज़ार के लगभग जो है तनख्वाह बन जाएगी, क्योंकि इसकी पोस्टिंग जो है दोस्तों वो लखनऊ में ही होती है। तो लखनऊ वालों के लिए तो ये बेहतरीन है। जो भी लोग लखनऊ के रहने वाले हैं और चाहते हैं कि उनका ट्रांसफ़र कभी कहीं ना हो, तो ये वाली नौकरी के लिए आप आवेदन ज़रूर करना। मगर पहले दोस्तों इतनी जल्दी नहीं, पहले इसका सिलेबस देख लेते हैं कि सिलेबस क्या है, उसी के अकॉर्डिंग जो है डिसीजन लिया जाएगा। आयु की अगर हम बात करें तो मिनिमम इक्कीस, मैक्सिमम चालीस, और ये जो आयु की सीमा है ये है एक जुलाई दो हज़ार बीस को। उसके अलावा दोस्तों अगर हम देखें क्या मांगा गया है, साधारण स्नातक, फ़र्क नहीं पड़ता आपने बीकॉम किया है, बीएससी किया है, बीसीए किया है, बीटेक किया है, स्नातक होने चाहिए आप। उसके अलावा दोस्तों हिंदी टाइपिंग में आपकी तीस की स्पीड, तीस की स्पीड मांगी गई है दोस्तों।
और हाँ, एक जानकारी और, यहाँ पर कई लोग सोच, पहले इसके अंदर दोस्तों ऐसा होता था कि ओ लेवल भी मांगा जाता था, मगर अब जो है ओ लेवल नहीं है। ओ लेवल स्तर का कंप्यूटर ज्ञान होना ज़रूरी है। कई अभ्यर्थी तो इसी में ही फेल हो जाते हैं। 50 प्रश्न होंगे और 20 अंक इसमें आपको लाना अनिवार्य होगा। अगर आप ये वाला पोर्शन क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो ये मान लीजिए कि पूरा का पूरा आप एक तरीके से फेल हो गए इसके अंदर, ठीक है। तो मिनिमम जो है 20 नंबर लाने हैं, मगर कंप्यूटर के नंबर जुड़ेंगे नहीं, आपकी मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। और देखें द्वितीय भाग, जो इसका सेकंड भाग होगा जिसपे कि मेरिट बनने वाली है, जो कि 200 अंकों का है, इसमें अगर आप देखें तो सामान्य अध्ययन के 20 क्वेश्चन हैं। यदि देखा जाए ना दोस्तों, सामान्य ज्ञान का इस परीक्षा के अंदर कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है। रीजनिंग की बात करी जाए तो रीजनिंग 40 है। दोस्तों सबसे बड़ा जो रोल है इसके अंदर वो है हिंदी का और इंग्लिश का। और यूपी की बहुत कम ऐसी भर्तियां होती हैं जिसके अंदर इंग्लिश आती है। अब जिन लोग, जो लोग ऐसे हैं जो कि हाई कोर्ट की भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों की इंग्लिश काफ़ी अच्छी हो गई होगी, तो ये भर्ती आपके लिए ये मान सकते हैं दोस्तों, क्योंकि 70 नंबर डायरेक्ट इंग्लिश और 70 नंबर की जो है वो हिंदी है। और यही एक तरीके का डिसाइडिंग फैक्टर है दोस्तों, जो इसमें स्कोर अच्छे से अच्छा कर लेगा वही इसमें सिलेक्शन पा लेगा। तो और तृतीय भाग देखें क्या है, तृतीय भाग क्या है, यानी कि द्वितीय भाग में लिखित परीक्षा में मेरिट तैयार की जाएगी और कितने गुना बुलाए जाएंगे दोस्तों, तो बात की गई है सापेक्ष 3 गुना से कम नहीं होगी, यानी कि 16 वैकेंसी हैं तो मात्र 48 लोगों को इसके अंदर बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए। और मुझे लगता है कि जो टॉपर लोग होंगे उनकी हिंदी की टाइपिंग इतनी अच्छी हो कोई ज़रूरी भी नहीं है। टाइपिंग जो है दोस्तों वो 5 मिनट करवाई जाएगी आपकी कृति देव 10 या फिर 16 में। कई लोग पूछते हैं कि कौन सी टाइपिंग करें, तो दोस्तों जूनियर असिस्टेंट की अगर आप भर्ती देखें यूपी ट्रिपल एस सी की, उसमें भी कृति देव होता है। और यहाँ पर तो साफ-साफ कह रखा है इसके अलावा कोई और नहीं चलेगी, या तो कृति देव 10 चाहिए या फिर 16 चाहिए, दोनों में वैसे ज़्यादा अंतर नहीं होता है दोस्तों। फिर हम बात करते हैं हिंदी के लिए 30 की स्पीड अनिवार्य है, अर्थात इससे कम अगर आपके एक भी 29 भी हो गई स्पीड तो जो है आपको इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। आगे हम बात करते हैं दोस्तों, और ये तो चलिए ई डब्ल्यू एस का, हाँ ई डब्ल्यू एस का आपका सर्टिफिकेट बन गया होगा तो फिर आप ई डब्ल्यू एस कोटे से ही करें। कई लोग ये पूछते हैं कि हम ई डब्ल्यू एस से करें जनरल से करें। देखिए दोस्तों, किसी भी हालत में ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ जनरल से ज़्यादा नहीं जाएगी। कई सारे अभ्यर्थी यही पूछते थे कि हम ई डब्ल्यू एस से भरें या जनरल से, क्योंकि दोस्तों ई डब्ल्यू एस के अंदर अभी तक एज में रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है। तो ये चीज़ कई लोग कह रहे थे एज में भी रिलैक्सेशन देना चाहिए इसके अंदर, मगर मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जिस दिन से इसमें एज में रिलैक्सेशन दे दिया गया तो मुझे लगता है कि ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ ज़्यादा जा सकती है। आपने कई परीक्षाओं में देखा होगा ओबीसी की कट ऑफ जो है अब जनरल से ज़्यादा जाने लगी है और ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत जो है मुझे लगता है कि लगभग 90% स्टूडेंट आ चुके हैं जिनके पास इतनी प्रॉपर्टी नहीं है, जितने जो ज़मीन वगैरह है वो इतनी नहीं है। तो इसलिए जो है अगर आपके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है तो नहीं, आप पूरी तरीके से जो है ईडब्ल्यूएस से ही फॉर्म डालिए, ठीक है दोस्तों। इसके अंदर अगर हम एज में रिलैक्सेशन की बात करें तो जो भी उत्तर प्रदेश के मूल निवासियों को ही दिया जाएगा। सबसे पहली चीज़ तो ये है, कोई बाहरी जो है उनके लिए नहीं है एज में रिलैक्सेशन। अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी के लिए अधिकतम जो है पाँच साल के लिए है इसके अंदर, ठीक है। और अनरिजर्व के लिए तो कुछ है ही नहीं दोस्तों। इसके अंदर जो है ये मान लीजिए कि फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए मैंने कहा कि आपको सोचना पड़ेगा कि फॉर्म डालना है या नहीं डालना है। अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, नियुक्ति के समय आपको एनओसी प्रस्तुत करना आवश्यक होगा, ठीक है। एनओसी सर्टिफिकेट जो होता है। अब उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सात सौ रुपये, ओबीसी और अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस के लिए एक हज़ार। देखिए आर्थिक रूप से कमज़ोर भी कह रहे हैं, मगर उससे भी जो है एक हज़ार रुपये फॉर्म के लिए जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, हो सकता है कि कई लोग की पॉकेट अलाउ करती हो कि भाई आप दे सकते हैं इतना, और कई लोगों की नहीं भी करती हो। तो मैं स्पष्ट शब्दों में दोस्तों आपसे कहूँ, अंग्रेजी कोई ऐसा जादू भी नहीं है कि आप एक महीने में एकदम से पारंगत हो जाएंगे। अगर आप इंग्लिश अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ते हुए आए हैं और आपको लगता है कि आप कुछ कर सकते हैं, आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, तो आप इसके लिए ज़रूर आवेदन करें। मगर दोस्तों आपको खुद पता हो, देखिए हम अपने प्रति तो ईमानदार होते ही हैं ना, तो अगर आपको पता है कि आपके बस की इंग्लिश नहीं है और नहीं हो पा रही है, तो क्यों इतना सारा पैसा जो है इसके अंदर दिया जाए, और जबकि पता है कि वैकेंसी बहुत ज़्यादा कम है, बिल्कुल क्रीम लोग इसके अंदर सेलेक्ट होने वाले हैं, बिल्कुल जो बहुत ही बिल्कुल टॉप लेवल के लोग होंगे। तो अगर आप अपने आप को इस लेवल में ला सकते हैं या फिर हैं, तो फिर जो है आप इसके लिए आवेदन कीजिए। और बाकी जो है आप स्वयं समझदार हैं, क्योंकि आप आखिरी डिसीजन जो है वो आप अपने विवेक के अनुसार ही कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो भर्ती आ गई है, इसका मतलब ये है कि अभी ऑफिस असिस्टेंट की भी भर्ती आनी है, ठीक है दोस्तों। तो ऑफिस असिस्टेंट की भर्ती का इंतज़ार कीजिए, उसमें 200 से अधिक पद होंगे, तो कम से कम आपको यहाँ पर तो 16 ही पद हैं। वाकई में इतने कम पद हैं, आप क्या करें, जितने पद होंगे उतने ही तो निकाले जाएंगे ना, ज़बरदस्ती क्रिएट भी नहीं किए जा सकते, ठीक है दोस्तों। तो कमेंट सेक्शन में बताइए आप में से कितने लोग इसमें आवेदन करने वाले हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।